इस वीडियो में हम सीखेंगे counting यानि गिंती English में और साथ में हम ये भी सीखेंगे कि English में इन नमबर्स को लिखते कैसे हैं और इनकी spelling क्या हैं इस वीडियो में हम दो नमबर्स को पढ़ेंगे 7 और 8 यानि 7 और 8 चले हम शुरू करते हैं अपनी screens की तरफ देखिए ये है seven seven यानि साथ seven आप भी मेरे साथ पढ़ने की कोशिश करें seven और seven की spelling क्या है एस ए वी ए एन seven यानि साथ और seven की spelling क्या है seven यानि साथ अपनी screens की तरफ देखें अगला नमबर पढ़ते हैं ये है eight यानि eight यानि eight और eight की spelling क्या है eight यानि eight और eight की spelling क्या है eight यानि eight यानि eight अब हम seven और eight को लिखने का तरीका सीखेंगे लेकिन इससे पहले हम थोड़ा सा दोहरा लेते हैं अपनी screens की तरफ देखें ये क्या है seven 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 चलें आप हम seven को लिखने का तरीका सीखते हैं seven को लिखने के लिए पहले आपने एक सीधी लकीर लगानी है और फिर एक तिर्ची लकीर नीचे तक ये बन जाएगा seven और seven की spelling है s e v e n seven seven चलें हम एक बार फिर से लिखते हैं seven को लिखने का तरीका क्या है एक सीधी लकीर और फिर एक तिर्ची लकीर और seven की spelling क्या है और एक तिर्ची लकीर और एक सीधी लकीर। और एक तिर्ची लखी. और seven के spelling क्या है? S, E, V, E, N. Seven, बिल्कुल ठीक. अब हम eight को लिखने का तरीका सीखेंगे. लेकिन उससे पहले हम थोड़ा सा दोहरा लेते हैं. ये क्या है? Eight. E, I, G, H, T. Eight. और eight को लिखने का तरीका क्या है? पहले एक गोल दाइरा बनाएंगे. और उसके नीचे एक और गोल दाइरा बना देंगे. और ये हो जाएगा eight. Eight की spelling क्या है? E, I, G, H, T. Eight. आप भी मेरे साथ पढ़ने की कोशिश करें. चले हम एक बार फिर से लिखते हैं eight, लेकिन आपने भी मेरे साथ पढ़ते जाना है. Eight को लिखने का तरीका क्या है? पहले पहले एक गोल दाइरा और उसके नीचे एक गोल दाइरा. दो दाइरे जब हम बनाएंगे तो वो बन जाएगा eight. और eight की spelling क्या है? मेरे साथ पढ़ना है ए, आई, जी, एच, और टी, eight. चले हम एक बार फिर से लिखते हैं. एट को लिखने का क्या तरीका है? पहले एक गोल दाइरा और फिर एक और उसके नीचे गोल दाइरा. ये हो जाएगा eight. और eight की spelling क्या है? आपने भी मेरे साथ पढ़ना है. ए, आई, जी, ए, ए, आई, जी, ए, ए, एच, और, टी, eight. बिल्कुल ठीक. अब हम एक छोटी सी मश करेंगे या एकसरसाइस करेंगे. सामने दी हुई तसावीर को आपने गिनना है या काउंच करना है. और साथ में ये बताना है कि ये कितने बन जाते हैं या कितने नंबर्स हैं. जब हमें ये पता चल जाएगा कि ये तादाद में कितनी हैं, तो सामने दी हुई लाइन पर हम वो नमबर लिख देंगे चले हम शुरू करते हैं एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ सामने दी हुई लाइन पर अब हम क्या लिखेंगे सेवन यानी साथ और हमने सेवन के स्पैलिंग भी लिखने हैं चले हम लिखते हैं, आप भी मेरे साथ, मदद कीजिए सेवन लिखने का क्या तरीका है एक सीधी लकीर और फिर एक तिर्ची लकीर ये हो जाएगा सेवन अब आपने मुझे सेवन की स्पैलिंग बतानी है चले हम मिलके लिखते हैं एस ए वी ए एन सेवन बिलकल ठीक चले अब इन कार्स की तरफ या इन गार्डियों की तरफ आजाएं हमेने गिनते हैं ये कितनी है एक दो तीन चार पांच छे साथ आथ आप भी मेर साथ पढ़ें वान तू थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन और एट यानि हम सामने दी हुई लाइन पर क्या लिखेंगे एट चले हम लिखते हैं आपने भी मेरी मदद करनी है एट को लिखने का क्या तरीका होता है एक गोल दाइरह और उस गोल दाइरे के नीचे एक और दाइरह ये बन जाएगा एट बिलकुल ठीक एट की स्पैलिंग लिखते हैं आप भी मेर साथ पढ़ेंगे E I G H और T 8 यानि 8 7 और 8 इस वीडियो में आपने क्या सीखा? 7 और 8 और 7 और 8 की Spelling अब आप इस वीडियो को दबारा देखें और साथ में 7 और 8 को पढ़ने की और लिखने की भी कोशिश करें इस से नहां आप गिंती English में या Counting बहुत जल सीख जाएंगे